हेई गाईज वेल्कम बैक टो मैं चैनल सो आज की वीडियो में मैंने आप लोगों से शेयर किया है यह त्री स्टाप टॉमरिक फेश्यल जिससे आप घर पे बड़ी असानी से कर सकते हैं बहुत क्रिस्टल क्लियर स्किन पा सकते हो सो चलिए देखते हैं इसका जो फॉर्स टै है वह ह्ताप है वह हमारा क्लिंजर हिए तौमरिक क्लिंजरो इसको बनाने के लिए हमारी चरीए होगा एक बावर और उसमें मैं.. लोगी एक टी-स्पून तौमरिक कस्तूरी हल्दी और उसमें मिक्स कर दूंगी वन इंद हाफ टेबल स्पून मिल्क और उसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी यह हमारा क्लिंजर रैडी हो चुका है इसको हमने कॉटन बॉल की हल्प से अपने पूरे फेस पर अपलाई करना है और उसको अच्छे से मिल्क और टॉंगी तर्मरीक हमने मिक्स किये हैं वह बहुत अच्छा नेच्छल क्लिंजर का काम करते हैं टॉंग में जो होती है अंटी सब्टिक प्रॉपरटी होती है वह आपके स्किन को डेली डेमेज से प्रोटेक्ट करती है जो मिल्क है वो डीप ली आपके स्किन से जर्म को रिमूज करता है आपके के जो गंदगी meditation को भी रिमूज करने में अलय करता है गास्सथदु को ने मैं इसको अपने इसको चाहिए क्लीन कर लेना है इसके बाद हम चलेंगे अपने सेकेंड स्टेप की तरफ जो की है हमारा स्क्रब और टॉमरीक स्क्रब इसमें हमने थोड़े से इंग्रेडियंट और मिक्स करने हैं से चलिए दिखते हैं कि हमने स्क्रब कैसे बनाना है तो यहां पर मैंने बावल ले लिया है उसमें मैं एड कर रही हूं टॉमरीक वन टेबल सॉरी टीस्पूल नेक्स्ट मैं इसमें आड करूँगी हनी यह भी मैं एक ही टीस्पून आड कर रही हूं इसमें नेक्स्ट मैं इसमें आड करूँगी मिल्क मिल्क मैं यहां पर ले रही हूं वन इन हाफ टेबल स्पून नेक्स मैं इसमें आड कर दूँगी ओट्स एक टेबल स्पून सो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी यह हमारा स्क्रब रही है अब हम इसको अपने फेस पे अप्लाई करेंगे इससे स्क्रब करेंगे अपने फेस के लिए कमसे कम चार छे पांच मिनृत करें लिए इसको स्कुटब करना अपने फेस में यहानी कि मसाज करना है हलके हाथों से अ這是 में हमने रीड involving yolтесь किया रीज वो आपके जो ओट्स है इसमें वो जो है आपकी skin को exfoliate करते हैं आपकी skin को soft बनाते हैं and जो milk है वो fight करता है premature aging से and shrink करता है आपके large pose को so यह मैंने यहाँ पर अपना face wash के लिए scrub करते हैं so next हमारा third step है face mask so इसके लिए मैंने लिए हैं 2 spoon basin के table spoon so इसके बाद मैं इसमें डालूंगी turmeric, 1 teaspoon turmeric में ले रहूं इसमें इसके बाद मैं इसमें add करूंगी 2 tablespoon yogurt के यानि की दही के इसको अच्छे से mix कर दूंगी यानि हमारा face mask रहरी हो जाएगा इसको हम अपने face पप्लाई करेंगे so you are ready है इसको अपने अच्छे सपने face पप्लाई कर लेना है ground floor जो होता है वो आपकी skin के लिए बहुत जादा अच्छा होता है आपकी skin को जो है smooth बनाता है योगर्ट में जो होती है antioxidant properties होती है जो कि आपकी skin के लिए बहुत अच्छी है मैंने अपने mask को 10-15 मिनिट रखके अच्छे से इसको massage करके निकाल लिया है wash के लिए water से यह था हमारा facial अगर आपको यह वीडियो यूसफुल लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें thank you अगर आपको यह वीडियो